आज विश्व आदिवासी दिवस के मोके पर रासमन जिल्ला मुक्याले के वासोल गाह में परदेज इस्तरिय आदिवासी सम्मिलन का आईजन किया गया इस मोके पर समाज के परदेज इस्तरिये पदादिकारी कारेकारणी सदश और हजारों की संग्या में आदिवासी बंदू एकर्तित हुए स्वागत समारों के बाद समाज की उत्कृष्ट परतिबाओं को मंच पर सम्मानित किया गया वही सम्मिलन के दोरान मोझून वक्ताओं ने समाज के विकास के लिए युवाओ को सिक्षा और अन्रिश्वास से दूर रहकर संगठित रहने का आन किया गया यहां मोजूद व्यक्ताओं ने कहा कि आज के समाज के लिए चुनोती परा है लेकिन जरूरी है कि उनके लिए युवा सबसे पहले नई पेड़ी को सिक्षा और तक्निकी सिक्षा के निपूर्ण करे ताकि वे समाज के साथ रहकर कंदे से कंदा मिला कर आगे बढ़ सके वही बहु विवा और सराव जैसी कुरूतियों से दूर रहकर समाज विक्सित करने और महिलाओ के उत्थान के साथ महिलाओ को भी समाज के बराबर दरजा दिलाने पर जोड दिया गया इस मोटे पर मेवार संभाग के अलग-अलग गाओं में तैसिल से युमाओ के दोली भाइक रेने के रूप में नारिबाजी करते हुए समारों इसकल पर पहुची एक जोसी ये इस सम्मिलन के बाद समोईक सनेव भोज का आईजन भी किया गया कि अधिवाजी तंके कांतिला महिया जोगी उनी के साथ में संजैक करी नामा जोगी भी शात रहता है ये मेलेट के जो भुज्याद कि उनके प्लाजेट के लिए में हैं मेरा भाई